हलो, गुडिवनिंग मेरे प्यारे बच्चो, आपका स्वागत है हमारे चानल इंग्लिस ब्लास्टर में आज का विडियो काफी इंपोर्टेंट रहने वाला है बच्चो, इसलिए इस विडियो को आप सुरू से लेकि अन तक देखेंगे क्योंकि आज का जो क्लास है हमारा idioms and phrases का क्लास है जो कि हर एक एक एक्जाम के लिए इंग्लिस के हर एक structure के लिए काफी important जैसे आपको इंग्लिस बोलने सिखनी हो या फिर आपको अपना vocab strong करना हो तो इन सब चीजों के लिए ये जो idioms and phrases है ये काफी important होता है इसलिए चलिए एक एक करके उनको हम देखते हैं हमारा पहला क्या है बच्चों देखते हैं पहला है हमारा in a fix in a fix का मतलब होता है दूविधा या परिसानी में परना क्या होता है बच्चों इनका मतलब दूविधा या परिसानी में पर जाना इनको हम sentence से समझेंगे बच्छो After losing my purse After losing my purse मेरा पर्स खोने के बाद I was in fix मैं परिसानी में पर गया मैं किस में था? परिसानी में था जब मैंने अपना पर्स खो दिया तो मैं क्या हो गया? परिसान हो गया ठीक है बच्छो? अगला है Kept in touch with Kept in touch with इसका मतलब होता है बच्छो संपर्क बनाए रखना क्या होता है? संपर्क बनाए रखना ठीक है बच्छो? sentence से समझते है You should keep in touch with your old friends आपको अपने पुराने मित्रों के संपर्क में रहना चाहिए मतलब आपको अपने पुरानों मित्रों के साथ संपर्क साधि रहना चाहिए ठीक है बच्छो? next है हमारा leak out leak out का मतलब होता है बच्छो रहस का खुल जाना या भेद का खुल जाना बोल सकते हैं या किसी कोई चीज एकाएक प्रगट हो जाना वो क्या होता है बच्छो? leak out just example the secret of the secret of your red hair बच्छो यहाँ पर क्या कर लेंगे? your the secret of your red hair मतलब आपके लाल बालो का राज leaked out खुल गया आपके लाल बालो का जो रहस था राज था वो क्या हो गया बच्छो? खुल गया the secret of your red hair ठीक है बच्छो? next है हमारा black out black out का मतलब होता है बेहोस हो जाना क्या होता है बच्छो? बेहोस हो जाना बोल सकते हतास हो जाना है ना? बेहोस हो जाना example देखेंगे see blacked out after sing the snake वह बेहोस हो गई कब साप को देखकर वह साप को देखकर क्या हो गई बच्छो? बेहोस हो गई अगला देखेंगे हम अपना लांग फोर लांग फोर का मतलब क्या होता है बच्चो त्री विक्षा रखना या किसी चीज के लिए तरस जाना उसी को हम इंगलिस में क्या बोलते हैं लांग फोर इसका आर्थ होता है तरस जाना एक्जामपल देखते हैं बच्चो गुडिया is longing for eating pizza मतलब गुडिया pizza खाने के लिए तरस रही है क्या खाने के लिए pizza खाने के लिए longing for ठीक है next है हमारा look into look into का मतलब होता है जाच प्रताल करना जाचना ठीक है बच्चो example दिख्टें the policeman looked into the murder case मतलब policeman ने कोई एक police ने किसी murder case की चांच की ठीक है बच्चो next है हमारा out of packet out of pocket ठीक है बच्चो pocket परते इसको out of pocket का मतलब होता है पैसा ना होना पैसे की तंगी होना है न यह होता है इसका मतलब example से समझते है nowadays आज कल I am out of pocket मतलब आज कल मेरे पास पैसे की अगी है ठीक है आज कल मुझे पैसे की तंगी है मेरे पास पैसा नहीं है ठीक है बच्चो Ka knockout नोका आउट का मतलब क्या होता है बच्चोह नोक ऑउड का मतलब होता है पचhasaara देना या बाहर निकाल देन क्या करना पचhasaara देना या निकाल देना एक्जाम्पल से समझेंगे द इंग्लैंड नॉक्ट आउट फ्रॉम द वर्ल्ड कप मतलब इंग्लैंड को द इंग्लैंड इंग्लैंड को नॉक्ट आउट कर दिया गया फ्रॉम द वर्ल्ड कप किसे वर्ल्ड कप से मतलब इंग्लैंड को वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया ठीक है बच्चो आसा है कि आप सारे टॉपिक्स को सारे एडिम्स को अच्छे से संजहूंगे बच्चो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करे, सस्क्राइब करे और प्मेंट इकरे ठीक है और हमारा सहियोग करे बच्चो डार्सोल चाहिन जावार